Hello everyone, welcome back to the channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे, अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे और हम सब भी मज़े में हैं। वीडियो है कल का ही, शुरू किया है मैंने ऑलमोस्ट शाम से।
मैंने बालों में तेल लगाया हुआ है, एक्चुअली मैंने खुद नहीं लगाया है, शानू ने लगा के दिया है। उसने अच्छी तरह से आधा घंटा जैसे मेरे बालों में मसाज करी है तेल की, तो ये बाल अब मैं सुबह धोऊंगी, अभी रात भर मैं रहने दूंगी। अच्छा लग रहा मुझे ना, एक्चुअली नींद जैसी आने लग रही थी, बट मैं अगर सोना चाहती तो फिर मैं सो ही जाती। सोना नहीं है अभी, मुझे थोड़ा काम है। शानू ने तेल लगाया तो मेरा मन कर रहा है मैं उसको कुछ रिवॉर्ड करूं। उसको हॉट चॉकलेट पसंद है, मैंने काफ़ी वक्त से बनाई भी नहीं है, लास्ट विंटर्स कभी बनाई होगी, तो अभी उतनी सर्दी तो हमारे यहाँ है नहीं, बट शाम में थोड़ा सा ठंडी सी हो जाती है, तो मैं उसके लिए बनाने वाली हूँ हॉट चॉकलेट। ऑल्सो अभी आज क्या है, ट्वेंटी सेकेंड है आज, और ट्वेंटी थर्ड को सानवी खुशी का स्कूल में लास्ट वर्किंग डे है। तो उनके यहाँ पे लास्ट वर्किंग डे जब होता है ना, मतलब आगे छुट्टियाँ होती हैं, तो उससे पहले दिन वो लोग पॉटलक पार्टी करते हैं। तो उसमें यूजुअली बच्चे लोग घर से कुछ कुछ लेकर आते हैं, या तो फिर जो टीचर्स हैं वही अरेंज कर देती हैं, वो बच्चे लोगों को पैसे वगैरह लाने के लिए बोल देते हैं इक्वली सबको, और वो खुद ही सारा जो भी ड्रिंक्स मील्स वगैरह है वो अरेंज कर देते हैं। तो वो सीन तो सॉर्टेड है, बट एक्चुअली उनका थीम भी है, उनको जो क्रिसमस थीम के कपड़े होते हैं ना, like red white and green, वो चाहिए। अब बेसिकली ऐसे कलर्स रेड एंड पूरा का पूरा वाइट या पूरा का पूरा ग्रीन तो दोनों के पास है नहीं। मैंने दोपहर में उनके अलमारी भी छानी थी, अपनी अलमारी भी छानी, बट ऐसा कुछ मिला नहीं दोनों के लिए। तो फिर अभी उनके पापा को मैंने फ़ोन किया है, तो वो आते हुए शायद दोनों के लिए एक एक टी शर्ट ले आएंगे, because उनके यहाँ पे वो नी लेंथ मिनीज़ और ये सब स्कर्ट या वन पीस वो भी अलाउड नहीं है। तो लंबा सा फिर वो थोड़ा अजीब ही लगेगा, इससे अच्छा टी शर्ट ले लो, वो आगे भी काम आएगी। ज़्यादातर बच्चे टी शर्ट जैकेट जीन्स यही सब पहनते हैं। तो वो लेकर आएंगे तब मैं आपको दिखाऊंगी क्या लेकर आए। चलिए फटाफट से मैं आ, मेरा शाम का शुरुआत कर देती हूँ। वो फज जो है वो भी अभी आपको दिखाना बाकी है, मैंने भी अभी तक काटा नहीं, कल बना करके रख दिया था फ्रिज के अंदर। हाँ, मैं बनाने वाली हूँ हॉट चॉकलेट मेरे न्यू पैन में। फटाफट से मैं आपको मेरा न्यू पैन दिखा देती हूँ, इसके बाद इसे धो करके हॉट चॉकलेट बनाते हैं। और ये देखिए, ये है मेरा बहुत ही खूबसूरत सा सॉस पैन। ये है tri ply premium stainless steel sauce pan from the brand IndusValley, and this pan is really great for cooking healthy easily. ये थ्री लेयर बॉडी में आता है, इसमें साथ में आती है ग्लास लिड। इसका जो आप बेस देख रहे हो ना, ये इंडक्शन बेस्ड है, तो आप इसे गैस पर भी और इंडक्शन पे भी दोनों ही जगह इस्तेमाल कर सकते हो। इसका कैपेसिटी है 1.8 लीटर्स और ये 100% फूड सेफ मटेरियल से बना है। This is totally chemical free without any harmful coatings. It is good in even heating and fast cook that helps in preserving 85% nutrients and making tastier food. And most importantly, इसका triple layer construction prevents 90% less food burns even with less oil. No food burns, no food sticking means this saucepan is super easy to clean. और हाँ, डिश वॉशर फ्रेंडली तो है ही। और ये देखने में जितना सुंदर है उतना ही स्टर्डी भी है। It would be a great investment to your kitchen. I suggest you to try this tri ply stainless steel saucepan by the Indus Valley. और ये देखिए, ये है नया बॉटल। जब भी मैं बाहर कहीं जाती हूँ ना तो अपने साथ मेरा खुद का वाटर बॉटल घर से पानी भर के मैं ज़रूर से कैरी करती हूँ। ये इंडस वैली का premium stainless steel camo printed vacuum insulated water bottle है, कोला शेप्ड है। इसका कैपेसिटी है 1000 लीटर्स, 100% फूड सेफ है, बीपीए फ्री है। Also it is leak proof and compact. और ये 304 ग्रेड स्टेनलेस स्टील से बना है, so this bottle is non toxic and rust free and it won't leave a metallic taste to your water. And this bottle is better than plastic और नॉर्मल स्टील वाटर बॉटल। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो to carry juice, cold drinks and obviously ठंडा पानी। हाँ, इसमें ठंडा पानी, गर्म पानी दोनों ही चीज़ें आप कैरी कर सकते हो। जस्ट जब आप ठंडी कोई चीज़ कैरी करें तो इस, इसको ठंडे पानी से रिंस कर लीजिए, और कोई गर्म चीज़ आप इसमें कैरी करना चाह रहे हो जैसे रास्ते के लिए चाय वगैरह, तो इसे गर्म पानी से रिंस कर लीजिए। और जैसे मैं आपको बता रही थी ना, ये एक थर्मोस भी है with double wall vacuum insulation that keeps cold drinks icy cold for 12 hours and hot drinks piping hot for 12 hours. This bottle is truly a perfect travel companion. You too can make it your companion by shopping from the Indus Valley. और अगर आप इन प्रोडक्ट्स में या इंडस वैली के किसी भी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हैं तो आपके लिए है मेरा एक डिस्काउंट कोड जो मैं स्क्रीन पर भी मेंशन कर दूंगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन कर दूंगी आपकी कन्वीनियंस के लिए। इसका इस्तेमाल करके मिलेगा आपको आपके ऑर्डर पे अच्छा खासा discount. So if you are interested do check out the description box for the link.
और hot chocolate बना रही हूँ मैं सानवी खुशी दोनों के लिए, अपने लिए नहीं बनाऊँगी क्योंकि शाम में बना रही हूँ ना, थोड़ी देर में हस्बैंड भी आ जाएंगे तो उनके साथ मैं तो चाय पीऊँगी हमारी अदरक वाली। तो लगभग दो कप जैसा मैंने दूध ले लिया है, दो चम्मच जैसी चीनी डाल दी है और दो ही चम्मच जैसा यहाँ पे कोको पाउडर मैंने ऐड कर दिया है दूध के अंदर। और इसमें एक टेबलस्पून, और बहुत गाढ़ा आपको अच्छा लगता है तो दो चम्मच जैसा आप कॉर्न स्टार्च ऐड कर सकते हो। अब इसको विस्क करना है, लाइक इसमें कोई लम्स नहीं बनने चाहिए। इसको विस्क करते जाइए और उबालते जाइए। गैस मैंने फुल पे कर दिया है, तुरंत ही इसको मैं चलाती भी रहूँगी नॉन स्टॉप। इसमें कोई लम्स नहीं बनने चाहिए, एकदम स्मूथ हो जाएगा ये। और जब उबल जाएगा ना तो एकदम ही गाढ़ा भी हो जाएगा ये।
मेरे बच्चे लोगों को जैसा hot chocolate पसंद आता है उस कंसिस्टेंसी का मैं बना रही हूँ। आपको अगर थोड़ा सा गाढ़ा अच्छा लगता है तो थोड़ा सा कॉर्नस्टार्च का मात्रा बढ़ाइएगा। वैसे ये एकदम ही स्टैंडर्ड है, अच्छा लगेगा आपको इस मेजरमेंट से भी। जैसे ही उबल जाए ये मिक्स, गैस कर दीजिएगा बंद और इसमें हाफ़ कप से लेकर वन कप आपको जितना पसंद आए। मैंने मिल्क चॉकलेट ऐड किया है, सानवी खुशी के लिए बन रहा है। आप इसमें डार्क चॉकलेट भी ऐड कर सकते हो, वैसे तो डार्क चॉकलेट ही ऐड किया जाता है। और इसके बाद फिर आपके कप को आप थोड़ा सा गार्निश कर सकते हैं, इसको सर्व कर सकते हैं विद मोर चॉकलेट चिप्स या मार्शमेलोज़ या जैसे भी आपका दिल आए इसे डेकोरेट करने का। विपिंग क्रीम के साथ भी अच्छा लगता है hot chocolate. मैं इसे थोड़े से चोको चिप्स के साथ डेकोरेट कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास यही अवेलेबल है, बट रेसिपी एकदम बढ़िया वाली है, बच्चों को पसंद आता है मेरे। आप बना कर देखना। बहुत ज़्यादा अगर आपके पास विंटर्स हो रहे हैं ना तो ये तो आप ज़रूर ट्राई करना। और हस्बैंड घर आएंगे एंड आज थोड़ा सा उनका कसरत ही हो गई, वो मुझे फ़ोन पे बता रहे थे। I thought चलो वो आएंगे, थोड़ा सा नाश्ता वगैरह बना के रखती हूँ, बैठ कर बातें बातें करेंगे, कैसा रहा उनका दिन सुनूंगी मैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी चढ़ा दिया था, नमक डाल करके। पानी जैसे ही उबलने लगा इसके अंदर मैंने ये जो सोया ग्रैन्यूल्स रहते हैं ना ये ऐड कर दिए हैं। लगभग डेढ़ कप जैसा ये होगा, मैंने मेजर नहीं करा था। ग्रैन्यूल्स ऐड करके जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाए मैंने गैस बंद कर दिया है और अभी इसको थोड़ी देर पाँच मिनट में इस पानी में रहने दूंगी और इसके बाद फिर इसको छान करके दो तीन बार धो लूँगी और इसको बहुत ज़्यादा निचोड़ना नहीं है, ऐसे ही छन्नी में रखे रहने दीजिए। इसका ज़्यादातर मॉइस्चर निकल ही जाएगा, थोड़ा थोड़ा बाद में आप निचोड़ सकते हैं। तो मैं है ना एक बहुत ही अच्छी रेसिपी बना रही हूँ और ये हाई प्रोटीन है, बहुत बढ़िया स्नैक है इस। और गार्लिक की मात्रा इसमें थोड़ी ज़्यादा जाएगी क्योंकि यह है garlic soya, तो इसके लिए गार्लिक जो मैंने छील लिए हैं इसको मैं बारीक बारीक चॉप कर लूँगी। गार्लिक आप चाहें तो पीस करके भी ऐड कर सकते हो, लेकिन ऐसे चॉप किया हुआ गार्लिक से ना इसमें अच्छा टेक्सचर आता है। मैं इसमें हमेशा चॉप करके इस्तेमाल करती हूँ। एंड ये पते की बात, ये रेसिपी मेरा नहीं है, ये मेरा देवरानी की है और उसका उससे सीख कर ही मैं बनाती हूँ। शायद मैं थर्ड टाइम बना रही हूँ उससे सीखने के बाद। हर बार बहुत अच्छी बनती है, हस्बैंड को बहुत ही अच्छी लगती है। अमेजिंग स्नैक है, आप भी ट्राई कर सकते हो।
जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा, इसके अंदर मैंने ऐड किया था थोड़ा सा ज़ीरा ज़ीरा भुन जाएगा तो थोड़े से हींग और इसके बाद ये मैंने जिंजर, गार्लिक, ग्रीन चिलीज़ बारीक बारीक काट लिए हैं, क्योंकि ये garlic soya है तो इसमें गार्लिक थोड़ा ज़्यादा जाएगा। बाकी आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हो। यूजुअली रेसिपीज़ में गार्लिक से हाफ जाता है जिंजर। अगर कोई चीज़ जिंजर डोमिनेटिंग है तब उसमें फिर अलग मेजरमेंट होते हैं, तो मैंने उसी हिसाब से ऐड कर दिया। ये सबको थोड़ा सा भून लिया और उसके बाद ऐड किया है मैंने इसमें तीन थोड़े से स्मॉल, इतने भी स्मॉल नहीं, थोड़े स्मॉल टू मीडियम साइज़ के टमेटोज़ थे। एंड विंटर के टमाटर तो वाह वाह, ये देखिए कितना जूस है इनके अंदर। थोड़ा सा ये पक जाएंगे ना तो इसमें मसाला करेंगे। ऐड कर रही हूँ मैं धनिया का पाउडर और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और हरी मिर्चियाँ ऐड की मैंने जो थोड़ी तीखी वाली ही है, तो बिल्कुल ज़रा सा लाल मिर्ची का पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड करूँगी मैं। एंड then स्वाद के हिसाब से नमक। और अभी ये जो मसाला है इसको भूनेंगे तब तक जब तक टमाटर एकदम सॉफ्ट हो जाए। अगर टमाटर में जूस कम है आपके वाले तो थोड़ा पानी डाल करके उबालिएगा। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा आमचूर का पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर दिया है। सारी चीज़ें मिला करके मैं इसको इस तरह पका रही हूँ कि एक बढ़िया चटनी जैसी तैयार हो जाए। और अगर चटनी नहीं बन रही है ना तो थोड़ा पानी डाल दीजिए, फिर चटनी बनाएं। ये चटनी जैसा बनना ज़रूरी है। ये ग्रेवी सोया एब्जॉर्ब करेगी तो ही सोया में टेस्ट आएगा, सोया में अपना टेस्ट नहीं होता है। अगर ये मसाला भुना मसाला जैसा ड्राई रहेगा ना तो सोया फिर ड्राई ड्राई और थोड़े से ब्लांड लगेंगे। इसीलिए जो आपका मसाला भुनकर तैयार हो रहा है वो थोड़ा सा थिक ग्रेवी जैसा रहे, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद ये तैयार किया हुआ सोया मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। यूँ तो सोया हम लोगों ने ऑलरेडी उबाल लिया है तो इसको पकने में कुछ भी वक्त नहीं लगेगा, बट एक्चुअली ये एक स्नैक की तरह खाया जाता है, रोटी paratha के साथ नहीं। तो इसको ना अच्छी तरह भूनना ज़रूरी है। तो अभी होगी इसकी भुनाई, जिसमें थोड़ा सा वक्त लगता है। इसके अंदर जो पानी छूटता है ना वो पानी आपको पूरा ही सुखा देना है। मैं आपको दिखाऊंगी कब तक आपको इसे पकाना है। तो मीनवाइल आ गए थे हस्बैंड मेरे घर पे, तो मैं बना रही हूँ चाय उनके लिए, मेरे लिए अदरक वाली। और सोया अभी तक भुन ही रहा है, फ्लेम फुल ही है, बीच बीच में मैं इसको चलाई भी जा रही हूँ। एंड अभी आप देखिए, जब आप सोया स्टर करें और इस तरह ब्राउन स्पॉट उसके ऊपर दिखने लगे, बस तब ये डन है। तो थोड़ा अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, गैस कर दीजिए बंद। और लास्ट में इसके अंदर आप मिला सकते हैं थोड़ा नींबू का रस। प्रियंका थोड़ा चाट मसाला भी ऐड करती है, मैंने इसके अंदर सिर्फ थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर दिया है। आपको दिल लगे तो आप थोड़ा चाट मसाला और ऐड करके अच्छी तरह मिक्स कीजिए एंड एन्जॉय your गर्मा गर्म स्नैक।
ये इतना अच्छा उसने मुझे रेसिपी बताया है ना, आई बेट आप एक बार बनाओगे तो आपके जो होम मेन्यू होता है ना उसमें आप इसे रख ही लेंगे। ये बढ़िया लगता है खाने में।
और जैसा मैं आपको बोल रही थी ना कि ये फज मैंने कल बनाया था और तब से फ्रिज में ही रखा हुआ है, बस मैं अभी इसको काट लूँगी क्योंकि अभी हम लोग चाय वाय पी रहे थे ना। बाय the way सोया बहुत ही अच्छा लगता है, आप ज़रूर से बना के देखना। मेरे पास तो चंक्स अवेलेबल नहीं थे, प्रियंका इसको जो एक तो लार्जर चंक्स होते हैं, एक मीडियम साइज़ के चंक्स होते हैं, तो उनसे बनाती है। मैं भी उसी से बनाती थी, बट अभी मेरे पास सिर्फ ग्रैन्यूल्स थे, उससे भी अच्छा लगता है। बस ये है कि थोड़ा सा जो चंक्स रहते हैं वो खाने में ईजी रहता है और जो सोया ग्रैन्यूल्स होते हैं वो थोड़ा सा उतना कन्वीनियंट नहीं रहता, बट टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आता। आप बना के देखना, आपको अच्छा लगेगा। तो I was saying कि अभी हम लोग चाय नाश्ता कर रहे थे तो बच्चों को याद आ रहा था कि आपने मम्मा, वो बेचारे एक महीने से बोल रहे हैं मुझे कि आप वाइट chocolate fudge बनाओगी, और एक महीना नहीं, टू बी प्रिसाइज दिवाली पे आ, आ, वो गिफ्ट नहीं होते हैं तो वो आया था, तो उसमें ये क्रैनबेरीज थे। तो क्रैनबेरीज ऐसे डायरेक्टली खाने में उतने अच्छे नहीं लगते, उसका कुछ ना कुछ चॉकलेट के साथ बना के वो और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वैसे तो देर आर मल्टीपल रेसिपीज़. तो फिर मैंने बोला था कि मैं इसका वाइट chocolate fudge बनाऊंगी, क्योंकि वाइट वाला जो फज रहता है ना उसमें क्रैनबेरीज, पिस्ता देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो तभी से दे वर लाइक कि बना दो, फिर बना दो, क्योंकि मेरे पास वो जो चॉकलेट बार है वो भी रखा हुआ था। एंड I told them कि नहीं, Christmas के अराउंड बनाऊंगी, तो तब से दे वर वेटिंग और अभी मैंने बना दिया है। ये काट कर मैं उन्हें सर्व करती हूँ, आपको भी दिखाती हूँ। ऑल्सो इसके आगे मैं आपको एक छोटा सा रिकैप भी दे दूँगी इस रेसिपी का, इनकेस आप में से कुछ लोगों ने कल का वीडियो नहीं देखा हो। और हाँ, मैं आपसे बोल रही थी कि Christmas के लिए हस्बैंड बच्चों के कपड़े लेकर आएंगे, मैं कपड़े लेकर आती हूँ, आपको कपड़े दिखाती हूँ। तो ये हैं दोनों के कपड़े। एक्चुअली उनके स्कूल में थीम है, या तो रेड या तो ग्रीन या तो फिर वाइट आपको पहनना है। तो उन्होंने मुझे बोला आज स्कूल से जब आए थे तो स्कूल में आज ही बताया था, तो they told me कि मम्मा ऐसा है। तो उनका मेरा सारा हम लोगों ने चेक कर लिया, कहीं पे भी इस तरह से प्रिसाइसली ये कलर तो किसी के पास भी नहीं है हम में से। तो फिर हमारा प्लान था कि चलो हम लोग थोड़ा होकर आते हैं मार्केट और लेकर आते हैं कपड़े उन दोनों के लिए एक एक। लेकिन फिर क्या है, उनका ट्यूशन रहता है, ट्यूशन से वो लोग आएंगे, फिर किचन साफ़ करना रहता है, शाम की शुरुआत करनी रहती है, शाम के बहुत से काम होते हैं। मैंने फिर सौरभ को फ़ोन किया, मैंने उनको बोला कि ऐसा ऐसा है, तो he said कि मैं आते हुए ले आऊँगा। वैसे भी उनका ऑफिस जहाँ है वहाँ दुनिया जहान की दुकानें हैं, तो वो आते हुए लेकर आए हैं। सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूँ, ये वाला जो है ये ग्रीन कलर का, ये खुशी का है और ये थोड़ा सा वार्म है, तो ऐसा मतलब वुलन नहीं है, ये है तो कॉटन ही बट थोड़ा सा थिक है ये, तो ये थोड़ा सा वार्म है। तो ये है खुशी का।
और क्योंकि कलर यही लेना था, इसमें और भी सुंदर सुंदर उन्होंने वहाँ से वीडियो कॉल किया था कि देख लो तुम भी, तो बहुत सारी और चीज़ें भी पसंद आ रही थी बट कलर वाली बात है। तो ये है खुशी का, वो ये पहन लेगी फुल स्लीव और पहला ग्रीन कपड़ा है उसका। एंड then शानू के लिए ये एक शर्ट है, तो इसमें ब्लैक भी था, तो उसके पापा ने बोला कि ये चलेगा क्या, एंड she was like कि हाँ हाँ पापा चलेगा। उसको ये बहुत अच्छा लगा और उस पर ये अच्छा भी बहुत लग रहा है। उसने दोनों ने अभी पहन के दिखाया, तो ये वाला इसका colour, style and it's of course a shirt, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो ये तो वो कभी भी पहन सकती है।
एक क्विक सा रिकैप दे देती हूँ फज का। थ्री इंग्रेडिएंट फज है ये, बहुत जल्दी बन जाता है। एक कैन कंडेंस मिल्क ऐड किया है मैंने, एक टेबल स्पून इसके अंदर बटर ऐड किया है। जैसे ही कंडेंस मिल्क गर्म हो जाए, आपका बटर मेल्ट होता नज़र आए, गैस कर दीजिए बंद। एक स्लैब यानी कि 400 ग्राम्स जैसा वाइट चॉकलेट इसके अंदर मैंने ऐड किया है बंद गैस पर ही। और इसके बाद इसे मिक्स करना शुरू करेंगे और जल्दी ही सारे के सारे जो चॉकलेट चंक्स हैं ये मेल्ट हो जाएंगे। और फिर ये जो एकदम होमोजीनियस मिक्स तैयार हो गया ना, इसमें कोई भी चंक्स नहीं रहने चाहिए। इसके अंदर ऐड करेंगे क्रैनबेरीज, पिस्ता एंड अच्छी तरह से फोल्ड कर लीजिए ये इसके अंदर। और ये सब प्रोसेस शुरू करने से पहले मेक श्योर आपने जिस भी ट्रे में इसको सेट करना है वो आप तैयार करके रख लें, थोड़ा ग्रीस करके पार्चमेंट पेपर लगा के। और इसके बाद ये जो मिक्सचर है ये इसके अंदर पोर कर दीजिए, थोड़ा सा इवन कर लीजिए इसको। और इसके बाद ऊपर से चाहें तो और थोड़े पिस्ता क्रैनबेरी से आप इसे डेकोरेट कर सकते हो। और ये जाएगा रेफ्रिजरेटर के अंदर। ये रूम टेम्परेचर में उतना अच्छा नहीं सेट होगा, बहुत वक्त लगता है। फ्रिज में ये तीन से चार घंटे के अंदर मिनिमम सेट हो जाता है। ओवरनाइट भी आप इसे रख ही सकते हैं मेरी तरह, but minimum three to four hours इसको सेट होने दीजिएगा। और इसके बाद फिर आप इसको डीमोल्ड करके कट कर सकते हैं। आपने अच्छी तरह से आपके ट्रे को लाइन किया है, उसको अच्छी तरह से ग्रीस किया है, तो ये बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है। और जमा हुआ अच्छी तरह से है ना, तो थोड़ा सा मेहनत लगेगी काटने में। और छोटे बड़े जैसे आपको पीसेस पसंद आते हो, इसके स्क्वायर पीसेस निकाल सकते हो आप, रेक्टेंगल बार्स निकाल सकते हो। मैंने इतने बड़े बड़े काटे हैं, आप इससे पतले और लंबे फिंगर स्टाइल भी काट सकते हो। जैसे चाहे आपके फज को आप काटिए, पर बनाइएगा ज़रूर। विंटर अप्रोप्रिएट, Christmas अप्रोप्रिएट ये एक रेसिपी है। और घर के बनाए के बनाए हुए फज का स्वाद अलग ही होता है। लुक एट द ब्यूटी, अंदर से कैसे ग्रीन पिंक ये दिख रहा है, स्वाद भी बहुत अच्छा होता है। आप बनाइएगा तो मुझे ज़रूर से बताइएगा।
और इसको काटने के बाद आप रेफ्रिजरेटर के अंदर ही स्टोर करें, ये बहुत वक्त तक अच्छा बना रहता है। और Dinner में था बहुत ही क्विक सी मशरूम की सब्ज़ी। मेरे पास मशरूम रखे हुए थे जिसकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती नहीं है, तो मैंने सोचा चलो आज इसको बना डालती हूँ। तो अब मेरे पास ये ग्रीन गार्लिक भी था जो आज ख़त्म हो गया है, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास ग्रीन गार्लिक नहीं है ना तो सात आठ कलियाँ लहसुन की ले लीजिएगा, इसमें भी लहसुन का जो टेस्ट होता है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है, अच्छा लगता है। तो ग्रीन गार्लिक था, मैंने वो साफ़ कर लिया है, काट के ब्लेंडिंग जार के अंदर ऐड किया है। छोटा सा टुकड़ा अदरक का ऐड किया है, कम तीखी वाली ऑलमोस्ट नॉन तीखी हरी मिर्ची ऐड कर दी है स्वाद के हिसाब से। दो प्याज, दो टमाटर, कुछ एक दाने काली मिर्ची के, एक लौंग विच इज़ ऑप्शनल, या आप चाहें तो क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। दो लाल मिर्ची जो बेडगी है, ये काफ़ी ज़्यादा तीखी नहीं रहती है, कलर अच्छा देती है। ये सारी चीज़ें बिना पानी के मिला करके एक पेस्ट जैसा तैयार कर लेंगे। ये बेस बन रहा है ग्रेवी वाला और इसको मैं बनाऊंगी मस्टर्ड ऑयल में। कुकर के अंदर आप आपकी चॉइस के ऑयल के अंदर पैन में भी बना सकते हो, चाहे तो घी में भी बना सकते हैं, उसमें भी अच्छा लगता है। मस्टर्ड ऑयल स्मोक हो जाने के बाद मैंने ऐड किया इसके अंदर ज़ीरा और अभी जो ग्रेवी जो मसाला पीस करके रखा था वो, और अभी इसे भूनेंगे। कुछ तीन चार मिनट भूनने के बाद इसमें करेंगे मसाला। मसाले में थोड़ा ज़्यादा सा धनिया का पाउडर जाता है इसके अंदर और लाल मिर्ची आपके हिसाब से, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर ऐड करूँगी मैं। और अभी ये जो मसाले ऐड किए हैं इस सबको मिला करके भूनेंगे तब तक जब तक कि ये बिल्कुल थोड़ा ड्राई होने लगे। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर जो है वो उड़ चुका है इस मसाले का, एकदम ड्राई एंड खुशबूदार हो गया, थोड़ा डार्क कलर भी आ गया है। बिल्कुल चुटकी भर चीनी, नमक, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। चीनी सिर्फ फ्लेवर्स को बैलेंस करने के लिए, स्वीटनेस के लिए नहीं ऐड किया है। अच्छी तरह से फिर से इसे एक से डेढ़ मिनट भूनेंगे और फिर लास्ट में इसके अंदर ऐड कर देंगे मशरूम्स। अब मशरूम आप जैसे चाहें वैसे काट लीजिए, आप होल भी रख सकते हो। थोड़ी सी अगर आप थिक ग्रेवी वाली अगर करी कर रहे हो ना तो होल मशरूम्स भी बहुत अच्छे लगते हैं देखने में, बट then choice आपकी है। मैं थोड़ा सा बारीक बारीक काटना पसंद करती हूँ। इसको भुना मसाले के साथ थोड़ी देर एक मिनट जैसा भून लीजिए और इसके बाद फिर मिला देंगे इसके अंदर पानी। मशरूम के अंदर बहुत क्वांटिटी रहती है पानी की, अपना ही बहुत पानी ये छोड़ देता है। तो पानी जब आप मिलाइएगा तो इस हिसाब से मिलाइएगा कि आपको कितनी ग्रेवी चाहिए। मैं इसे राइस के साथ तैयार कर रही हूँ तो उसी हिसाब से मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है एंड मैं इसे दो सीटी लगा लूँगी। मशरूम तो बहुत जल्दी पक जाते हैं, उन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती। कुकर का प्रेशर ठंडा हो गया है तो मैंने लिड हटा दिया है। लुक एट दिस, कितना सुंदर ये मशरूम का सब्ज़ी तैयार हुआ है।
इसमें आप ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा लेमन जूस और मिला सकते हैं और भी बढ़िया लगेगा देखने में भी एंड फ्लेवर में भी। Dinner के बाद बस मैं फटाफट से आ गई हूँ किचन में। किचन साफ़ करके ही सोती हूँ मैं, वरना मुझे बड़ी टेंशन हो जाती है अगली सुबह कैसे सारा काम होगा। और इसी के साथ आ गए हम इस वीडियो के एंड पर भी। हाँ, मुझे याद आ रहा है एक दोस्त ने पूछा था ये टिफ़िन कहाँ से है, तो ये भी इंडस वैली के ही हैं, ज़्यादातर कुकवेयर इंडस वैली के ही हैं। आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। वीडियो में कहीं भी कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार। जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए वीडियो के साथ। Till then all of you take really good care of yourself. Take care, bye bye.